नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस video में। आज हम बात करेंगे cold start के बारे में, ये क्यों होता है, कैसे होता है और इसके पीछे का रीज़न क्या है। सो सबसे पहले बात कर लें cold start क्या होता है। तो आपने अपनी गाड़ी में जब सुबह सुबह बैठे होंगे तो आपने देखा होगा कि जो RPM की सुई है वो ऊपर चली जाती है, 1500 के आसपास चली जाती है और गाड़ी का जो इंजन है थोड़ी देर तक तेज़ आवाज़ करता है, थोड़ा रेस ज़्यादा लेता है। सो गाड़ी के इंजन को अपने एक ऑप्टिमम टेम्परेचर पर आने के लिए ECU द्वारा फ्यूल का जो एक्स्ट्रा मिक्सचर दिया जाता है, उसी के द्वारा जो थोड़ा सा RPM बढ़ता है उसी को cold start बोला जाता है। और उससे फ़ायदा ये होता है कि आपका इंजन जो है जल्दी से जल्दी अपने वर्किंग टेम्परेचर पे आ जाता है। उसके बाद उसे चलने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है, उसका ऑयल प्रॉपरली मिक्सचर हो जाता है, प्रॉपरली अंदर की तरफ से उसका ल्यूब्रिकेशन होने लगता है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और अच्छे तरीके से इंजन वर्क करता है। तो दोस्तों cold start इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है, लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ cold start के बारे में जो मिथ चले हुए हैं वो किस तरीके से चले हुए हैं और उनके बारे में बताएंगे क्या रियल है और क्या नहीं है। तो आपने सुना होगा कि भाई जब cold start होती है गाड़ी तब इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को यूज़ नहीं करना चाहिए। सो भाई बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं है, cold start में कुछ नहीं होता। थोड़े से जब खाली RPM बढ़ते हैं गाड़ी के और जो लुब्रिकेशन का काम रहता है वो चल रहा होता है, इंजन ज़्यादा वर्क नहीं करता है, केवल स्टार्टिंग हो रही होती है उसकी। सो अल्टरनेटर भी उसके साथ ही घूम रहा होता है। तो आपकी बैटरी रात भर में या जितने भी लंबे समय से आपकी गाड़ी खड़ी है उसमें जितनी भी डिस्चार्ज हुई होती है तो वो चार्ज होती है, ये बात तो सही है। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि इंजन तेज़ी से घूम रहा होता है तो आपको वाइपर नहीं चलाने चाहिए, आपको अपने शीशे रोल डाउन नहीं करने चाहिए, रोल अप नहीं करने चाहिए, आपको म्यूज़िक सिस्टम नहीं चलाना चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप तेज़ स्पीड में गाड़ी चलाते हैं तब भी तो आपके RPM हाई रहते हैं, उस समय भी तो आप अपने सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को यूज़ करते हैं। सो बैटरी एक प्रॉपर उसका उसकी एक लिमिट होती है, उसी लिमिट में वो आपको करंट आउटपुट देगी, उससे ज़्यादा नहीं दे सकती, ठीक है। और जो अल्टरनेटर है वो भी उसका मतलब उसमें भी सब कुछ कंट्रोल्ड वे में करंट जाता है बैटरी के अंदर। चाहे आप इंजन में कितना ही एस्केलेटर दे लें, इंजन को कितनी तेज़ घुमा लें, जो उसकी स्पीड है चार्ज होने की वही होगी। ऐसा कुछ भी नहीं है कि एकदम से ज़्यादा करंट आ जाएगा, का फ्यूज़ हो जाएगी, का इसमें गाड़ी के इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट उड़ जाएंगे, या ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बेझिझक होकर जब आपकी गाड़ी cold start होती है तब आप अपने सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी उम्मीद है आपको video पसंद आई होगी। यदि video पसंद आई तो video को एक लाइक करिए और मिलेंगे बहुत जल्द आपसे एक नई video में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।